भारतीय सेना के परमवीर चक्र कप्तान कैप्टन विक्रम बत्रा की शहादत हमेशा लोगों के जहन में बसी रहेगी। कारगिल के युद्ध में अपने साथी की जान बचाकर वह खुद शहीद हो गए थे। 24 साल की उम्र में 7 जुलाई 1999 में अपनी जान गंवाने वाले विक्रम ने वीरता और देश प्रेम की अद्भुत मिसाल पेश की है। साहस, शौर्य व सर्वोच्च बलिदान जैसे शब्दों संग याद किए जाने वाले भारतीय सेना के कप्तान विक्रम बत्रा का जन्म 9 सितंबर 1974 को हुआ था। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के पालमपुर जन्मे विक्रम जुड़वा थे। बचपन में ही इन्हें शहीद भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस आदि देशभक्तों की वीर गाथाएं रट गई थी। हिमाचल प्रदेश में कक्षा दो तक की पढ़ाई करने के बाद वह चंडीगढ़ चले गए। इसके बाद यहीं पर डीएवी कॉलेज चंडीगढ़ में विज्ञान विषय से स्नातक की पढ़ाई पूरी की। इस दौरान वह एनसीसी से जुड़े रहे। विक्रम देश के लिए कुछ करने की चाहत रखते थे। इसी के तहत वह 1996 में मिलिट्री एकेडमी देहरादून के लिए सिलेक्ट हुए थे। विक्रम काफी हिम्मती थे और काफी सूझबूझ से काम लेते थे। ऐसे में जब 1999 में कारगिल का युद्ध छिड़ गया तो इन्हें भी भेज दिया गया। इस दौरान उनकी डेल्टा कंपनी को पॉइंट इक्यावन चालीस को कैप्चर करना था, जिसमें इनकी कंपनी ने दुश्मन की बड़ी सेना को ध्वस्त कर पॉइंट इक्यावन चालीस की चोटी पर अपना कब्जा जमा लिया था। इस सब के बाद जब उनसे प्रतिक्रिया ली गई तो उनका कहना था कि ये दिल मांगे मोर, इतना ही वह अपने साथियों को भी इस नारे के बल पर हिम्मत बंधाते थे। जबकि वहीं दुश्मन भारतीय सेना की ओर से लगाए जाने वाले इस नारे से काफी परेशान हो गए थे। इस दौरान 7 जुलाई उनके जीवन की अंतिम तारीख साबित हुई। इस ऑपरेशन के तहत लेफ्टिनेंट को गोली लग गई थी और वह उन्हें बचाने के लिए घसीट रहे थे। तभी दुश्मनों की एक गोली बत्रा की छाती में लगी और वह वहीं पर गिर पड़े थे। इस दौरान उनके मुंह से सिर्फ जय माता दी निकला और वह वीर गति को प्राप्त हुए। बत्रा इस शहादत पर परमवीर चक्र मरणोपरांत से सम्मानित हुए। इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ जरूर शेयर करें।